आज हम बनाना जारहे हैं फ्राइड एक जसे खाने बहुत ही मजाता है और खाने बहुत ही टेस्टी होने वाला एक तो सबसे पहले हमने जो हमारे एक थे उनको बोईल कर लिया है बोईल करने के लिए आपको 10 मिट से जड़ा जरूरत नहीं है बोल करने के बाद से छील ले उसके बाद आप जो धागा होता है उससे काटे तो जो इसकी फिनिसिंग है बहुत ही अच्छी आएगी या तो आप ना हो चाको से भी कार सकते लेकिन चाको की जो धार होती है तेज होनी चाहिए तब हमने लिए पैन उसके दर पीसे से उसमें एड कर रहे है और आपको बहुत साधरी से एड करना है ताकि जो यलो पाठ है बाहर ना आ जाए तो एक ही करके हम सभी पीसे को एड कर दे रहे है और इन्हें अच्छे से फ्राई होने देंगे आपकी जो फ्लेम होगी वो लो टू मीडियम रखे तो क्रिस्पी पना जाए और खाने में बहुत ही मजाए अब इसे हम निकाल लेते हैं यह दोनों तरह से जो क्रिस्पी हो चुका है और भून चुका है अगर आप चाहें तो इसके साथ ही मसाला एड कर दे लेकिन हम लोग अलग से मसाला बना रहे है जैसे कि स्टीट पर आप द आपको खाने में ज्यादा अच्छा लगेगा अब इसके साथ एड कर देदे टामाटर आप जाए तो ज्यादा भी एड कर सकते लेकिन ज्यादा एड ना करें तो खट्टेपन का स्वाद आएगा आपको इसलिए थोड़ा सा कम यूज करें साथ में चीली तीखेपन के पाउडर यह आगया हमारा जीरा पाउडर अब इसके साथ हम यूज करने वाले है हमारा जो थोड़ टेस्ट के लिए गरम मसाला हलका सा उसके साथ यूज करने वाले है जो हमारी रेड चिली है लाल मिर्च पाउडर तीखेपन के लिए और हमारे जो गैस की फ्लेम होगी इ ताक आपके मसाले जल जाएंगे, आपको यहीं बाइच एड कर दे, फोड़ा है ठनिया पता, जिसे आपको एड कर दिया है, इसके बातरश्यों है आपको एड कर देma है, शोट निवर कर देमें आ जाएं इस प्रकार से बस रेश्पी रेडी हो गई बहुत इजी है आपको जो टाइम लगेगा खाली एक को बोईल करने में लगेगा उसके बाद कोई टाइम लगनी वाला नहीं है तो इसे घर पे ज़रूर बनाए और कोमेंट करें बताएं कि कैसी बनी अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो का लाइक करे चैनल पर ने हो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और ऐसी रेस्पी हम आपके साथ सेर करते रहेंगे तो नोटिफिकेसन बेल को भी ओन कर दें और उपर सदोह डाल दें चाट मसाला आपको फ्लेवर और भी बढ़ जाएगा चलोए तो मिलते हैं अगली वीडियो में अब तक के लिए धन्यवाद अपना ख्याल रखें टेक केर